हेलो दोस्तों अ, ये बुरा खबर है कि शारदा सिन्हा जो है नहीं रही, बिहार कोकिला शारदा सिन्हा का निधन हो गया है और छठ पूजा से पहले एम्स में ली आखिरी सांस। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि देखा पा रहे हैं आपको, पटना के राजकीय सम्मान के साथ होगा शारदा सिन्हा का अंतिम संस्कार। और आपको बता दें, शारदा सिन्हा का निधन से संगीत के एक युग का अंत हो गया है और अश्विनी चौबे समेत कई नेताओं ने शोक व्यक्त किया। जी हाँ दोस्तों, नहीं रही लोक गायिका शारदा सिन्हा, बहत्तर साल की उम्र में दिल्ली के एम्स में हुआ निधन। जी हाँ दोस्तों, गायिका शारदा सिन्हा नहीं रही, छठ के पहले व्रत नहाए खाए के दिन उनका निधन हो गया। तो इस तरह से आप देख रहे हैं, आपको पूरा हम दिखाएंगे। देखिए आज तक पर भी ये न्यूज़ चल रहा है। और यहाँ पर देखिए, नहीं रही लोक गायिका शारदा सिन्हा, बहत्तर साल की उम्र में दिल्ली के एम्स में निधन हुआ। भोजपुरी लोक गायिका शारदा सिन्हा का निधन हो गया है और दिल्ली के एम्स अस्पताल में उन्होंने अंतिम सांस ली है। सिंगर के चाहने वालों को इस खबर से काफ़ी बड़ा झटका लगा है। शारदा सिन्हा की तस्वीर शेयर करते हुए निधन की खबर की पुष्टि उनके बेटे अंशुमन सिन्हा ने कर दी। जी हाँ दोस्तों, यही है शारदा सिन्हा, जैसा कि आपको हम दिखा पा रहे हैं। भोजपुरी लोक गायिका शारदा सिन्हा का निधन हो गया है दिल्ली के एम्स में। काफ़ी दुख भरी खबर है और मधुर आवाज़ से फैंस का दिल जीतने वाली शारदा सिन्हा अब हमेशा के लिए चुप हो गई है। जी हाँ दोस्तों, यानी कि लेकिन उनकी आवाज़ सदा चाहने वालों का मनोरंजन करती रहेगी और इसी के साथ सिंगर सभी की यादों में जिंदा रहेंगी। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि दिखा पा रहे हैं आपको, आप यहाँ पर देखिए बेटे अंशुमन ने पोस्ट किया है शारदा सिन्हा की तस्वीर शेयर करते हुए निधन की खबर की पुष्टि बेटे अंशुमन सिन्हा ने कर दी है। और सिंगर के इंस्टाग्राम अकाउंट पर फोटो पोस्ट करते हुए सुमन अंशुमन ने लिखा है कि अंशुमन सिन्हा द्वारा किया गया पोस्ट, आप सब की प्रार्थना और प्यार हमेशा माँ के साथ रहेंगे। माँ को छठी मैया ने अपने पास बुला लिया है, माँ अब शारीरिक रूप में हम सब के बीच नहीं रही। जी हाँ दोस्तों, ये खबर काफ़ी दुखदाई है और जैसा कि देख पा रहे हैं उनके बेटे ने यही पोस्ट किए हैं। आ, कब होगा शारदा सिन्हा का अंतिम संस्कार? आपको बता दें, बुधवार सुबह दिल्ली से शारदा सिन्हा का पार्थिव शरीर पटना लाया जाएगा और इसके बाद अंतिम संस्कार की तैयारी होगी और गायिका का अंतिम संस्कार पटना में होगा और यहाँ परिवार समेत करीबी सिंगर को श्रद्धांजलि देने आएंगे। प्रधानमंत्री मोदी ने भी ट्विटर पर शोक व्यक्त किए। हम पूरा ट्विटर दिखाएंगे। देखिए प्रधानमंत्री का क्या कहना है। सुप्रसिद्ध सुप्रसिद्ध लोक गायिका शारदा सिन्हा जी के निधन से अत्यंत दुख हुआ है और उनके गाए मैथिली और भोजपुरी के लोकगीत पिछले कई दशकों से बेहद लोकप्रिय रहे हैं। आस्था के महापर्व छठ से जुड़े उनके सुमधुर गीतों की गूंज भी सदैव बनी रहेगी और उनका जाना संगीत जगत के लिए एक अपूरणीय क्षति है। शोक इस घड़ी में। ये प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का ट्वीट देख रहे हैं हम, आप आपको हम दिखा पा रहे हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का ये ट्वीट है, देखिए यहाँ पर। और ये ट्वीट में लगातार आप बने रहिए वीडियो के साथ, लास्ट तक पूरा दिखाएंगे। देखिए पूरा नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया है, उन्हीं के ट्विटर हैंडल से ये तस्वीर है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हैं शारदा सिन्हा जी और इनका तबीयत काफ़ी ख़राब हो गया था और लास्ट में कैंसर से जूझ रही थी और लास्ट में अंतिम सांसें ली है। छठी मैया ने अपने पास बुला लिया। जी हाँ दोस्तों, तो काफ़ी दुख है अभी परिवार में अपूर्णीय क्षति देख रहे हैं यहाँ पर कि जीवन के अंतिम पड़ाव में भी छठी मैया के लिए गाने का जुनून। बहुत कष्टकारी समय था शारदा सिन्हा जी का एम्स में। छठी मैया से कष्ट देखा नहीं गया और अपनी बेटी को अपने पास बुला ली। ओम शांति। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि देख पा रहे हैं वीडियो हम नहीं चला सकते हैं क्योंकि उसमें गाना आ जाएगा। तो इस तरह से नहाए खाए के दिन ही इनका अंतिम सांस ली है शारदा सिन्हा जो है, यानी छठ गीत का मतलब ही शारदा सिन्हा है। जी हाँ दोस्तों, बिहार कोकिला के नाम से मशहूर हैं शारदा सिन्हा जी। छठ गानों में प्रसिद्ध आपको पता ही होगा और मशहूर लोक गायिका का शारदा सिन्हा जी अब हमारे बीच नहीं रहे। तो ओम शांति। देखिए उनको पद्मश्री अवार्ड भी दिया गया राष्ट्रपति के द्वारा। ओम शांति बिहार कोकिला शारदा सिन्हा जी, बहुत लोग अपने ट्विटर हैंडल पर लिख रहे हैं नहीं रहे स्वर कोकिला शारदा सिन्हा, ओम शांति। और इसी तरह से देख रहे हैं पूरा ट्विटर हैंडल लगभग सदिया। आपको पता होगा बिहार कोकिला शारदा सिन्हा का जन्म एक अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को हुआ था, जो आप देख पा रहे हैं। और सुपौल जिले में हुलसा में हुआ था और उन्होंने शिक्षा बीएड, यूपी से म्यूजिक में एमए की है। पिता सुखदेव ठाकुर शिक्षा विभाग के वरिष्ठ अधिकारी थे और पति स्वर्गीय ब्रिज किशोर सिन्हा, एक साल पहले ही उनकी मृत्यु हुई है। बच्चे अनुसुमन सिन्हा और वंदना है। उन्नीस सौ चौहत्तर में पहली बार भोजपुरी गीत का गाना शुरुआत किए थे। उन्नीस सौ अठहत्तर में पहली बार उगो हो सूरज देव गाना रिकॉर्ड हुआ, जो आपको पता होगा आज भी आज भी वो गाना रिकॉर्ड तोड़ बजता है, हर छठ गीत में ये गाता उगो हो सूरज देव। और उन्नीस सौ नवासी में काहे तोहसे सजना ये तोहरी सजनिया गाने से बॉलीवुड में एंट्री ली और समस्तीपुर विमेंस कॉलेज में प्रोफेसर के तौर पर काम भी किया। छठ, विवाह, मुंडन, जनेऊ, विदाई श्रद्धांजलि गीत गाए हैं। जी हाँ दोस्तों, तो लगभग पूरे देश में शोक का माहौल है, शारदा सिन्हा जी नहीं रहे। तो इसी तरह से आज काफ़ी दुख भी हो रहा है, हमें भी दुख हो रहा है कि छठी मैया ने नहाए खाए दिन ही इनको अपने पास बुला लिया। ईश्वर इन अपने चरणों में इनको जगह दे, यही यही हम बोल सकते हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, क्योंकि काफ़ी दुख हमें भी हो रहा है। नहीं रही बिहार स्वर कोकिला शारदा सिन्हा। बहुत लोग झारखंड वॉरियर्स भी लिख रहे हैं, दिल्ली एम्स ज़िंदगी से लड़ रहे थे और छठ त्यौहार की आवाज़ के बिना अधूरा सा है। छठ पर्व के बीच में शारदा सिन्हा जी दुनिया से विदा ले ली है। श्री चरणों में स्थान दे। हमें भी अत्यंत दुख हुआ अभी ये जानकर कि बिहार का गौरव इन्हीं लोगों से था, नहीं तो राजनेताओं ने तो बिहार को काफ़ी बदनामी दी है। भगवान उनकी आत्मा का शांति दे। बहुत लोग लिख रहे हैं, देख रहे हैं यहाँ पर पूरे देश में ये माहौल बना हुआ है और बिहार कोकिला शारदा सिन्हा नहीं रहे। जी हाँ दोस्तों, इसीलिए वीडियो बनाना काफ़ी अहम हो गया था, क्योंकि बिहार के आपको पता होगा संस्कृति को पूरे विश्व स्तर पर ले जाकर खड़ा कर दिया ये शारदा सिन्हा जी। बिहार का गौरव है, बिहार का गौरव गाथा अगर कोई लिखा है तो शारदा सिन्हा जी ने लिखा है। और ये देख रहे हैं उनको ये पुरस्कार राष्ट्रपति महोदया ने दिया है। जी हाँ दोस्तों, तो इस तरह से बिहार पद्म भूषण से सम्मानित प्रसिद्ध लोक गायिका बिहार कोकिला शारदा सिन्हा जी का निधन दुखद समाचार सुना। जब पूरा देश उनके गीतों में डूबा हुआ है, अभी छठ का माहौल भी चल रहा है, तब यूं ही चले जाना अत्यंत कष्टदायक है। और उनकी आवाज़ छठ का पर्याय है, यानी छठ का गीत मतलब शारदा सिन्हा का गीत, और छठ महापर्व उनके गीतों के बिना अधूरा है। आज भले ही वह भौतिक रूप से हमारे पास नहीं है। जी हाँ दोस्तों, आ, पूरे हिंदुस्तान के दिलों में वो बसते थे और उनका गीत सदा चलता रहेगा। पहले भी चलता था, आज भी चलेगा और विश्व भविष्य में भी चलेगा। आप देख रहे हैं उनका तबीयत काफ़ी ख़राब हुआ था, वेंटिलेटर पर उनको शिफ्ट किया गया था, जैसा कि आप वीडियो में आप देख रहे हैं। लेकिन फिर भी आ, क्योंकि कैंसर से जूझ रही थी और लास्ट में अंतिम सांस ली। आ, भगवान उनके चरण में अपने जगह दें और स्वर्ग सिधारें, यही हम कामना करते हैं। शारदा सिन्हा जी नहीं रहे।